पिछले कुछ सालों में खालिस्तानियों ने अमेरिका, कनाडा और लंदन में भारत के खिलाफ कई प्रदर्शन किए हैं। खासकर कनाडा में भारत के खिलाफ कुछ ज्यादा ही प्रदर्शन हो रहा है। अब भारत सरकार ने इसके खिलाफ सख्त कदम उठाए हैं। भारत ने खालिस्तानी समर्थकों की ओर से ओटावा, टोरंटो और वैंकूवर में 8 जुलाई को निकाली जाने वाली रैली पर चिंता व्यक्त करते हुए सोमवार को कनाडा के हाई कमिश्नर कैमरन मैके को तलब किया था। भारत के कनाडा की सरकार से रैली को रोकने और खालिस्तानी समर्थकों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने की मांग की है। भारत सरकार की ओर से ये कदम ऐसे में उठाया गया है जब कनाडा में खालिस्तानी समर्थकों ने प्रदर्शन को लेकर पोस्टर जारी किया था, जिस पर भारतीय राजनयिकों के नाम भी लिखे हुए थे। बता दें कि चरमपंथियों की ओर से हाई कमीशन परिसर में स्मोक कैनिस्टर फेंके जाने का मामला भी सामने आया था। सोमवार को विदेश मंत्रालय और कनाडा उच्चायुक्त के बीच बैठक के बाद आज यानी कि मंगलवार को कनाडा के विदेश मंत्रालय को भी एक वर्बल नोट भेजा गया है। पिछले कुछ सालों में कनाडा खालिस्तानियों का सबसे बड़ा अड्डा बनकर उभरा है। भारत में जब भी खालिस्तानी समर्थकों पर कार्रवाई होती है, उसका असर कनाडा में देखने को मिलता है। कनाडा भारत में प्रतिबंधित खालिस्तानी संगठन के कई आतंकियों को शरण दिए हुए है। इनमें से कई के सिर पर लाखों रुपए का इनाम भी है। कनाडा में शरण लिए खालिस्तानी आतंकी निज्जर की 18 जून को दो अज्ञात बंदूकधारियों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। इस हत्या के विरोध में कनाडा में रह रहे खालिस्तानी समर्थकों ने 8 जुलाई को ओटावा, टोरंटो और वैंकूवर में विरोध रैली और प्रदर्शन करने का ऐलान किया है। खालिस्तानी समर्थकों का कहना है कि निज्जर की हत्या के पीछे भारत का हाथ है। भारत की कड़ी आपत्तियों के बाद कनाडा सरकार की प्रतिक्रिया भी सामने आई। कनाडाई सरकार ने देश में भारतीय मिशनों के सामने खालिस्तान समर्थकों की प्रस्तावित रैली को अस्वीकार्य बताया है। सोमवार शाम को ट्विटर पर जारी एक बयान में कनाडा के विदेश मामलों के मंत्री मेलानी जॉली ने कहा कि कनाडा राजनयिकों की सुरक्षा के संबंध में वियना कन्वेंशन के तहत अपने दायित्वों को बहुत गंभीरता से लेता है। अब देखना है कि कनाडा खालिस्तानियों के खिलाफ सच में क्या कार्रवाई करता है।